नमस्कार दोस्तों, PET POOJA RECIPES में मैं पूजा एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। और इस वीडियो में आज हम बनाएँगे गर्मियों के लिए बेहद स्वादिष्ट ठंडी ठंडी और पौष्टिक चटपटी मसाला छाछ, जिसके फ्लेवर को इन्हेंस करने के लिए हम इसमें कोयले का धुआँ लगाएँगे, जिससे बहुत ही एक ऑथेंटिक और ट्रेडिशनल टेस्ट इस छाछ में आएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए यहाँ हमने एक लीटर ली है छाछ, और छाछ खट्टी नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल ताज़ी छाछ हमें लेनी है। साथ ही थोड़े से धनिया पत्ता धो के बारीक काट लिए हैं। ये है कुछ कड़ी पत्ता और इसी के साथ एक तीखी वाली हरी मिर्च हम ले रहे हैं, जिसके कि हम बीज निकाल के इसका यूज़ करेंगे। तो ये सारी सामग्री हमारी रेडी हो गई है। तो चलिए सबसे पहले छाछ को हम मिट्टी की हांडी में शिफ्ट कर लेते हैं। आप चाहें तो कांच के बर्तन में भी इसे बना सकते हैं, बट मिट्टी की हांडी में बहुत बढ़िया एक कोरी कोरी सी सौंधी सी महक आती है। तो सबसे पहले हम नमक डाल लेते हैं स्वाद अनुसार, क्योंकि नमकीन छाछ बन रही है। इसी के साथ इस पे हम डालेंगे आधा चम्मच काला नमक। काले नमक के बाद इसके फ्लेवर को और बढ़ाने के लिए हम इसमें डालेंगे तीन चौथाई चम्मच भुना पिसा ज़ीरा और इसी के साथ जाएगा इसमें आधा चम्मच पुदीने का पाउडर। ये सूखे हुए पुदीने का पाउडर है, इसे बनाने की रेसिपी आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। साथ ही इसमें जाएगी धुली हुई कटी हुई धनिए की ताज़ी पत्तियाँ। और ये जो कड़ी पत्ता और हरी मिर्च हमने ली थी, इसको हम अभी नहीं डालेंगे। तो सबसे पहले रई से इस तरह से चला के नमक, सारे मसाले और धनिया पत्ती को हम अच्छे से छाछ में मिक्स कर लेते हैं। इस तरह से घोट लेते हैं छाछ को। और अब हम इसमें ऐड करेंगे वो हरी मिर्च जो हमने निकाल के अलग रखी थी। तो इसके मैंने बीज निकाल लिए हैं। अगर आपको तीखा पसंद है तो आप बीज रहने दीजिए और आप दो हरी मिर्च भी ले सकते हैं। तो इसको इस तरह से कुंडी डंडे में हम कूट लेते हैं और इसका बहुत फाइन पेस्ट हमें बनाना है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, थोड़ा सा इसमें नमक डाल देते हैं, बिल्कुल एक चौथाई चम्मच, क्योंकि हमने छाछ में नमक डाला है तो थोड़ा सा हिसाब से डालेंगे। नमक से क्या होगा, फटाफट ये अच्छे से कुट के इसका बारीक पेस्ट बन जाएगा। तो अब हम धुआँ लगा लेते हैं छाछ में। तो यहाँ मैंने एक कटोरी ले ली है, आप चाहें तो पत्ता गोभी का एक पत्ता खोल के ले सकते हैं या शिमला मिर्च को आधा काट के उसके बीज निकाल के खोखली सी कटोरी बना के शिमला मिर्च की कटोरी बना सकते हैं, या रात की बची हुई रोटी का टुकड़ा भी इस तरह से आप छाछ के ऊपर रख सकते हैं। तो यहाँ हमने कटोरी ली है, कटोरी हम इस तरह से इसके ऊपर रख देंगे और इस पे हम रखेंगे एकदम गर्म कोयला। कोयले के इस टुकड़े को मैंने गैस पे रख के अच्छे से गर्म कर लिया है। आप देख रहे हैं इसमें से धुआँ निकल रहा है। तो सबसे पहले वो जो मिर्च का पेस्ट हमने बारीक कूट के रखा था वो हम गरम कोयले के ऊपर डाल देंगे। इसके बाद इस पे हम डालेंगे कड़ी पत्ता के कुछ पत्ते, जिनको मैंने बिल्कुल बारीक बारीक चॉप कर लिया है। तो ये कड़ी पत्ते के पत्ते भी इसके ऊपर हमने डाल दिए हैं और एंड में हम इस पे डालेंगे देसी घी। और घी डालते ही आप देखेंगे कि इसमें से धुआँ जो है वो निकलना तेज़ हो गया है। तो इस तरह से धुआँ निकलते ही हम इसका ढक्कन इस पे लगा देंगे। तो यहाँ मेरे पास मिट्टी की ही प्लेट है, तो इसको मैं इस तरह से ढक देती हूँ जिससे कि ये पूरी तरह से सील हो जाए और थोड़ी देर इसको ऐसे ही हम पड़ा रहने देंगे।
धुआँ लगाए हुए तकरीबन 10 मिनट हो गए हैं तो चलिए अब हम ढक्कन हटा के देख लेते हैं। ये देखिए, कोयला ठंडा हो गया है और स्मोक भी सेटल डाउन हो गया है। तो कटोरी को हम छाछ में से निकाल लेते हैं और कोयले को हटा के हम इसमें से अलग कर लेते हैं। अब ये जो कटोरी में हमारे बारीक बचे हुए कड़ी पत्ते हैं, मिर्ची का पेस्ट है और घी है, इसको भी हम छाछ में ही मिला देंगे। क्योंकि इन कड़ी पत्तों को हमने बहुत ही बारीक बारीक चॉप किया है तो इनका बहुत अच्छा फ्लेवर इस छाछ में आ जाएगा। तो बस मसाला छाछ हमारी बन के तैयार है। इसे ठंडा करने के लिए हम इसमें दो बड़े क्यूब आइस के डाल देते हैं, जिससे कि ये बिल्कुल चिल्ड हो जाएगी। तो बस अब देर किस बात की, मसाला छाछ रेडी है। तो इसको हम यहाँ पे इस तरह के कुल्हड़ वाले दोने में सर्व करेंगे और साथ ही मज़ा उठाएँगे ठंडी ठंडी छाछ का। इसे चाहें तो आप दाल चावल, लहसुन टमाटर की ग्रेवी वाली सब्ज़ी, चपाती किसी के भी साथ में as a side drink enjoy कर सकते हैं। तो फिर देर किस बात की, अपने किचन में आप भी बनाइए ये स्मोक्ड मसाला छाछ की इजी और टेस्टी रेसिपी। और रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो के नीचे लाइक का थम्स अप दें, PET POOJA RECIPES चैनल को सब्सक्राइब करें और अच्छा खाना इसी तरह बनाते रहें।